आप सभी प्यारे भाई भेनों को, सातियों को, सब को मेरा प्यारबरा नमस्कार है। आज हर्याली तीज है। आज मैं इसके आपको एक कथा सुनाँगी। हेमालिय पुत्री की ये कथा है। बादुवे पद शुकला तिती को हर ताली तीज बरत किया जाता है। सुहागन इस्त्री इस दिन संकर पारवती की बालू की मूर्ती बना कर पूजा करती है। सुन्दर वस्त्र इस थापन से घर को सजा कर नाना पिरकार के मंडली गीतों से रात्री जागरण करती है। इस दिन बरत रखने वाली इस्त्री असनान करके नए कपड़े पहने। महंदी लगाएं और ठाली में पूजा का सामगरी रख कर सीव जी और पारवती जी की पूजा करके प्रिशाद चड़ाएं। कहानी सुनने के बाद सीव जी और पारवती जी को दोती अंगोचा चड़ाएं। फिर आरती उतारें। पारवती के लिए एक सुहाग पिटारी वेहे मिठाई चड़ाएं। फिर ब्रामनी को दोती और अंगोचा दान में दे और सुहाग पिटारी किसी ब्रामनी को दे दे में। विवायती इस्त्रियां रुपिये तेरे रुपिये मिठाई तेरे मिठाई अपनी सासुजी को दे कर उनके पाम लगें। और आशिरवाद प्रापत करें। इस बरत को करने वाली इस्त्रियां संसार में शुक भोग करें। शीव लोग को प्रापत होती हैं। कथा चालू करते हैं। हेमालिय पूत्री ने संकर को पती रूप में पाने के लिए कठीने तपश्य प्रहम की। उसी घोर तपश्य के समय नारजी राजा हेमालिय के पास आया और कहा। विष्णु भगवान आपकी कन्या पारवती के साथ विवाय करना चाहती हैं। नारजी की बात को हेमालिय ने सिवकार करे लिया। पस चांत नारजी विष्णु के पास गया और कहा की आपका विवाय हेमालिय ने पारवती के साथ करना पै कर दिया है। इसकी सीक्रहती दे पिता हेमालिय ने पारवती को भगवान विष्णु के साथ विवाय संबंद में बतलाया। तो उसे बहुत दुख हुआ और एक सकी से बोली मैं इधर भगवान संकर के साथ विवाय करने के लिए कठोर तपश्या प्राम कर रही हूं। इधर हमारे पिताजी विष्णु के साथ शंबंद करना चाते हैं। यद ही तुम मेरी सहता करे सको तो बोलो। अनिय था मैं प्राण त्याग दूँगी। सकी ने संत्वाना देती हुई कहा कि मैं तुम्हें ऐसे वनमे ले चलूँगी कि तुम्हारे पिता को पता नहीं चलेगा। इस प्रेकार पारवती सकी के साथ गने जंगल में चली गई। इधर पिता ये मालिये को घर में इधर उदर खोजने। पर जब पारवती को ने पाया तो बहुत दुखी हुए। वचन भंग की चिंता ने उन्हें मुर्चित कर दिया। तब सभी लोग पारवती की खोज में लग गए। इधर सकी सहेत पारवती एक गुफा में शंकर के नाम पर तपश करने लगी। बाद पद शुकला तितिया को उपवास रख कर पारवती ने सीव लेंगे। इस था पित करके पूजन तथा रात्री जागरन किया। पारवती ने इस कठी ने तपसे संकर भगवान को आना पड़ा। तथा पारवती की मांग तथा इच्छा के अनुसार उसे अर दहंगनी रूप में सीवे कार करना पड़ा। पस चांत संकर तुरहंत कैलाश परवत पर चले गए। प्रात बेला में जब पारवती पूजन सामगरी नधी में छोड रही थी। कि हे मालिय राजा उसे इस थान पर पहुँच गया। वे पारवती को देख कर रोते हुए पूचन लगे बीटी तुम यहां कैसे हैं।